social news 9। ये चौंकाने वाली घटना महाराष्ट्र की सांस्कृतिक राजधानी डोंबिवली में हुई है और हर तरफ आक्रोश है। बुजुर्ग महिला छात्रों को बेच रही नशीली दवाएं। ये पता चला है कि बुजुर्ग महिला उस उम्र में स्कूली छात्रों को गोलियां और चॉकलेट देकर बच्चों और पोते पोतियों की तारीफ करने के लिए नशीली दवाएं बेच रही है। महाराष्ट्र की सांस्कृतिक उपराजधानी कहे जाने वाले डोंबिवली में ऐसा होने से हर तरफ गुस्सा जाहिर किया जा रहा है। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक डोंबिवली पुलिस ने पैंसठ साल की एक महिला को गिरफ्तार किया है जो स्कूली बच्चों को drugs बेच रही थी। इस महिला का नाम सलमा नूर मोहम्मद शेख है। पुलिस को जानकारी मिली थी कि महिला पिछले कुछ महीनों से स्कूली बच्चों को नशीली दवाएं बेच रही थी। इस सूचना के आधार पर तिलक नगर पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ निरीक्षक विजय कदम ने एक टीम का गठन किया। इस टीम द्वारा महिला को एक माह तक स्कूल की छत से निगरानी में रखा गया। आखिरकार पुलिस ने महिला को उसके घर से गिरफ्तार कर लिया। दिलचस्प बात यह है कि इस महिला को 2015 में भी drugs बेचने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। हालांकि कुछ दिनों बाद उन्हें जेल से रिहा कर दिया गया। जेल से बाहर आने के बाद भी इस महिला ने फिर से drugs बेचना शुरू कर दिया। इस संबंध में बात करते हुए डोंबिवली के सहायक पुलिस आयुक्त सुनील कुराडे ने कहा, आरोपी महिला को drugs बेचने के आरोप में उसके आवास से गिरफ्तार किया गया है। साथ ही उनके घर से 6 लाख रुपए नकद और 104 ग्राम ब्राउन शुगर भी जब्त किया गया है।